आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
इस प्रश्न में हमें दिया है हाइड्रोजन परमाणु के स्पेक्ट्रम में पाश्चन श्रेणी की रेखा विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के किस क्षेत्र में मिलती है। तो हमें बताना है कि क्या है हाइड्रोजन परमाणु के स्पेक्ट्रम में पाश्चन श्रेणी की रेखा जो होती है विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के किस क्षेत्र में मिलती है। तो पहले पाश्चन श्रेणी समझेंगे, उसके बाद फिर बताएँगे कि ये विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के किस क्षेत्र में मिलती है। तो इस प्रश्न में हमने देखा कि पाश्चन श्रेणी क्या होती है। पाश्चन श्रेणी हमारी स्टार्ट होती है एन बराबर तीसरी कक्षा से। एन बराबर दूसरी कक्षा हमारी क्या होती है, बामर की होती है। एन बराबर पहली कक्षा हमारी लाइमन की होती है। तो हमें किसके बारे में बात करना था, अपने पाश्चन श्रेणी के बाद बारे में बात करना था। तो पाश्चन श्रेणी कब बनेगा, जब किसी भी उच्च कक्षा से इलेक्ट्रॉन हमारा एन बराबर तीसरी कक्षा पे आएगा तो वहाँ पे जो हमारे पास रेखा मिलेगी वो क्या होगी, हमारे पास पाश्चन श्रेणी की रेखा मिलेगी। हमेशा याद रखिए पाश्चन श्रेणी की पहली रेखा क्या होती है, एन बराबर तीन पे जब इलेक्ट्रॉन आके हमारा गिरता है। ठीक, तो अगर पाश्चन श्रेणी की बात करेंगे तो हमेशा इलेक्ट्रॉन हमारा किस कक्षा पे आएगा, एन बराबर तीन, कहाँ से, उच्च कक्षा से। अगर एन बराबर चार से इलेक्ट्रॉन हमारा एन बराबर तीन पे आएगा तो पाश्चन श्रेणी की पहली रेखा की तरंग दैर्ध्य हमें मिलेगी। ठीक, अगर एन बराबर पाँच से इलेक्ट्रॉन हमारा एन बराबर तीन पे आएगा तो पाश्चन श्रेणी की दूसरी रेखा की तरंग दैर्ध्य हमें मिलेगी। इसी तरह से अगर एन बराबर इलेक्ट्रॉन हमारा अनंत से एन बराबर तीन पे आएगा तो पाश्चन श्रेणी की अंतिम रेखा की तरंग दैर्ध्य मिलेगी, इसको कहते हैं सीमा रेखा। ठीक, सीमा रेखा क्या होता है, जब कोई भी इलेक्ट्रॉन हमारा अनंत से उस श्रेणी की पहली रेखा पे आता है तो उस श्रेणी का वो हमारा सीमा रेखा कहलाती है। अगर हम पाश्चन की बात करेंगे तो अनंत से हमारा एन बराबर तीन पे जब इलेक्ट्रॉन आएगा तो हमें मिलेगी वो सीमा रेखा, और ये होती है हमारे पास किसी भी श्रेणी की अंतिम रेखा। इसी तरह अगर आपसे कोई पूछता बामर श्रेणी की सीमा रेखा बताइए, तो बामर श्रेणी कहाँ पे स्टार्ट होती है, एन बराबर दो पे। तब कोई भी इलेक्ट्रॉन अगर अनंत से एन बराबर दो पे आता तो वो बामर श्रेणी के अंतिम रेखा या फिर सीमा रेखा हो जाती। तो इसी तरह से अगर पाश्चन की बात करेंगे तो इलेक्ट्रॉन हमारा अनंत से एन बराबर तीन पे आएगा तो पाश्चन के अंतिम रेखा की तरंग दैर्ध्य वहाँ मिलेगी। ठीक, इसी तरह से अगर एन बराबर चार से इलेक्ट्रॉन हमारा एन बराबर तीन पे आएगा तो वो हमारा पाश्चन श्रेणी की प्रथम रेखा वो हमारी होगी। ठीक, तो इसके करस्पॉन्डिंग जो तरंग दैर्ध्य होगी वो हमारी पाश्चन श्रेणी के प्रथम रेखा की तरंग दैर्ध्य होगी। तो हमें क्या बताना था, जो पाश्चन श्रेणी की रेखा होती है विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के किस क्षेत्र में मिलती हैं, ये हमारा होती है इंफ्रारेड, इनको बोला जाता है, हिंदी में बोलते हैं अवरक्त क्षेत्र। ये हमारा जो क्षेत्र होता है अवरक्त क्षेत्र होता है। तो जो पाश्चन श्रेणी की जो तरंग दैर्ध्य होती है, पहली रेखा और अंतिम रेखा किसके बीच में आती है, हमारे पास अवरक्त क्षेत्र में मिलती है। ठीक, इनका जो तरंग दैर्ध्य का जो क्षेत्र रीजन होता है वो किस रीजन में आता है, अवरक्त क्षेत्र। इस क्षेत्र में हमारे पास जो तरंग दैर्ध्य होता है उनका रेंज क्या होता है, हमारा 800 नैनोमीटर से एक हज़ार नैनोमीटर तक, ठीक, तरंग दैर्ध्य इस क्षेत्र में हमारे पास होती है इनके बीच में। तो अगर आप इनकी तरंग दैर्ध्य निकालेंगे तो आपको इन्हीं के बीच में मिलेगा पाश्चन श्रेणी में, ठीक। तो हमें बताना था कि हाइड्रोजन परमाणु के स्पेक्ट्रम में पाश्चन श्रेणी की रेखा विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के किस क्षेत्र में मिलती है, तो कौन सा क्षेत्र होगा, वो अवरक्त क्षेत्र होगा। अगर बामर की बात करते हैं तो बामर हमारा दृश्य क्षेत्र में मिलता है, लाइमर हमारा यूवी क्षेत्र में मिलता है, ठीक। पाश्चन श्रेणी कहाँ मिलता है, अवरक्त क्षेत्र में मिलता है, जिसकी तरंग दैर्ध्य कहाँ से कहाँ वेरी करती है, 800 नैनोमीटर से 1000 नैनोमीटर के बीच में। तरंग दैर्ध्य का सूत्र हम यहाँ से देख सकते हैं, वन बराबर लैम्डा बराबर क्या होता है, one upon lambda R into one upon N one square minus one upon N two square, ठीक। ए जेड भी आता है तो हाइड्रोजन परमाणु की बात करेंगे तो जेड का मान हमारा वन हो जाता है। अगर पाश्चन की बात करेंगे तो एन वन बराबर हमेशा क्या रहेगा, तीन रहेगा, ठीक। अब एन टू क्या होगा हमारे पास, किस कक्षा से इलेक्ट्रॉन आ रहा है, अगर चौथी कक्षा से आ रहा है तो एन टू का मान हो जाएगा चौथी, पांचवी कक्षा से आ रहा है तो एन टू का मान हो जाएगा हमारे पास पांचवी। तो एन टू बराबर यहाँ से देखेंगे हमारे पास क्या हो सकता है, फोर फाइव सिक्स और डैश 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 कहाँ तक, इनफाइनाइट तक। तो इस पूरे सीरीज में अगर आप तरंग दैर्ध्य निकालेंगे तो आपको कहाँ से किसके बीच में मिलेगा, 800 नैनोमीटर से 1000 नैनोमीटर के बीच में, ठीक। तो यहाँ से हमें पता चला कौन सा रीजन होता है हमारे पास, कौन सा क्षेत्र होता है स्पेक्ट्रम में, हमारे पास अवरक्त क्षेत्र होता है। यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।